पूर्ती मंत्री किशन कपूर ने धरमशाला में पत्रकार वारता के दौरान कहा कि प्रदेश में सारवजनिक वित्रन प्रणाली के तहट उपलब्ध करवाय जा रहे हैं राशन के मामले में क्वालिटी से कोई समझोता नहीं किया जाएगा किशन कपूर ने कहा कि सारवजनिक वित्रन प्रणाली के बेहतर संचालन के लिए ई-PDS-HP नाम से मुबाइल एप लाँच किया गया है इस एप पर जहां उपभोगताओं को पीडियस राशन संबंधी पूरी जानकारी उपलब्ध होगी वहीं उजित मुले की दुकान की शि जंता तरस थी उस समय थाली चमच लेकर कॉंग्रिस ने प्रदर्शन क्यों नहीं किया उन्होंने कहा कि ऐसे प्रदर्शनों से कॉंग्रिस को कुछ हासल होने वाला नहीं है क्योंकि प्रदेश की जंता कॉंग्रिस की कथनी वकरनी के अंतर को जान चुकी है किशन कपूर न मंतरी किशन कपूर ने कहा कि सरकार का प्रयास है कि जो बहतर क्वालिटी की दाले बड़ी बड़ी दुकानों वो मौल से अमीर लोग खरीते हैं उसी क्वालिटी की दाले वो अन्य समागरी आम जंतों को भी उपलब्ध करवाई जाए। उन्होंने कहा कि सारजनिक वित्रण प्रनाली के बहतर संचालन के लिए EPDS HP नाम से मुबाइल एप लाँच किया गया है वहीं उचित मुले की दुकानों सम्बंधी शिकायतों के लिए टोल फ्री नंबर 1967 भी जारी किया गया है उन्होंने कहा कि मुबाइल एप पर जहां उप लब्द होगी वहीं उचित मुले की दुकान की शिकायत उपभोकता टोल फ्री नंबर पर कर सकते हैं इन चार महिनों में एक तो रासन की गुन्वक्ता है क्वालेट दूसरा रासन की सप्लाई नियमत हो तीसरा जो रेट थे जो पिछली सरकार के समय में थे ग्रीबों के अधेशी कहलाने वाली सरकार सरकार के रेट और हमारे इस रेट में बहुत अंतरा है इन तीन महिनों में फर्स्ट पेस पे अभी वाइस करोण की बचती है और रेट डाउन आ रहे हैं ऐसे ही डालों के भाउज ऐसे गिर रहे हैं क्योंकि यहां तो थाली और चम्चे बचाने वाले जो जिनको गलती ने थी बड़ी दुकाने जहां बड़े अमीर आदमी जाते हैं वहाँ साफ सुत्रा राशन लेते हैं वही क्वालिटी हम गरीब आदमी को दे रहे हैं सिटी चैनल के लिए धर्मशाला से निर्पजित मिपी की रिपोर्ट क्वाला से निर्पजित मिपी की बड़े आदमी की बड़े हैं